नमस्कार, आप Bihar InShots देख रहे हैं। मैं हूं परमवीर सिंह। बिहार की नीतीश सरकार ने ट्रांसजेंडरों और किन्नरों के लिए एक बड़ा फैसला लिया है। फैसला यह है कि अब Bihar Police में सिपाही और दरोगा के रूप में काम करते हुए Transgender और किन्नर आपको नजर आ सकते हैं। इसको लेकर सामान्य प्रशासन विभाग ने संकल्प जारी कर दिया है और जिसमें कहा गया है कि किन्नरों Transgender को बिहार पुलिस में सीधी नियुक्ति का रास्ता साफ कर दिया गया है। बिहार पुलिस के लिए निकलने वाले सिपाही और दरोगा की परीक्षा में किन्नर बैठ सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं और सीधे थानों में इनकी नियुक्ति भी की जाएगी। मुख्य सचिव की अध्यक्षता में हुए बैठक में यह फैसला लिया गया था, जिसमें गृह सचिव सेंथिल कुमार और सामान्य प्रशासन विभाग ने संकल्प जारी करते हुए बताया है कि किन्नरों Transgender को बिहार पुलिस में निकलने वाले सिपाही और दारोगा की भर्ती में हर 500 पदों पर एक Transgender की सीधी भर्ती हो सकेगी। किन्नर Transgender को संकल्प के मुताबिक पिछड़ा वर्ग अनुसूची दो के तहत शामिल किया गया है। नियुक्ति के समय अगर योग्य Transgender नहीं मिल सके तो इस कोटा को पिछड़ा वर्ग के सामान्य उम्मीदवार से भरा जाएगा। बिहार पुलिस की आगामी होने वाले नियुक्ति प्रक्रिया में बिहार को इक्यावन किन्नरों की सीधी भर्ती हो सकेगी, जिसमें बिहार पुलिस में सिपाही के लिए इकतालीस पद और दारोगा के 10 पद पर Transgender की सीधी नियुक्ति की जाएगी। बिहार पुलिस में भर्ती के लिए सभी को Transgender होने का प्रमाण पत्र देना होगा। सभी अभ्यर्थी बिहार के मूल निवासी होने चाहिए, इसके लिए आवासीय प्रमाण पत्र भी देना होगा। सभी अभ्यर्थी की शारीरिक दक्षता परीक्षा का मापदंड महिला अभ्यर्थियों के समान ही होगा। गौरतलब है कि 2021 के जनगणना के मुताबिक बिहार में ट्रांसजेंडरों की जो संख्या है वो इकतालीस हजार के आसपास है। ऐसे में बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने किन्नरों और ट्रांसजेंडरों को बढ़ावा देने के लिए, समाज में बराबर का हक दिलाने के लिए यह एक बड़ा फैसला लिया है, जिसके तहत अब बिहार पुलिस में Transgender और किन्नर काम करते हुए आपको नजर आएंगे। कोई थाना का प्रभार संभालते हुए नजर आ सकता है। तो इसलिए Nitish Kumar का यह फैसला अपने आप में बड़ा है। जहां इस समाज में किन्नरों और ट्रांसजेंडरों से भेदभाव किया जाता है, तो ऐसे में इस भेदभाव को ख़त्म करने के लिए Nitish Kumar का यह फैसला बहुत ही बड़ा है। तो अब देखना होगा कि इस फैसले का कितना फायदा किन्नरों को मिलता है और इक्यावन जो पद किन्नरों के लिए अधिकृत किया गया है अगले बहाली में, उनमें से क्या इक्यावन के इक्यावन पदों पर किन्नर मिलते हैं या नहीं मिलते हैं, ये देखने वाली बात होगी। अगर नहीं मिलते हैं तो फिर इसे पिछड़ा वर्ग वर्ग के समान जो अभ्यर्थी होंगे उनसे भर दिया जाएगा। बहरहाल अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें। बिहार सरकार के इस फैसले को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बताइएगा। ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक कर लीजिएगा। धन्यवाद।